नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे Supreme Court के बारे में, जो करंट ब्रेकिंग न्यूज़ है। Supreme Court ने Union of India को डायरेक्ट किया है कि एक Affidavit वो फाइल करेंगे क्रिप्टो करेंसी के रेगुलेशन के लिए। अभी ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर को इन्होंने ये डिसीजन दिया है, एक पिटीशन फाइल की गई थी, उसके बारे में डिसीजन आया है। तो उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे कि जो Crypto का रेगुलेशन है वो India में होगा कि नहीं, उसके बारे में कल थोड़ी गाइडलाइन आई है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। तो उसमें भी ये बताया गया है कि जो सितंबर 11 से पिटीशन का फाइल किया गया था, उसके बाद से जो कल की डेट में ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर को उन्होंने Union of India को बोला है कि आप एक Affidavit फाइल करो और उसमें जो क्रिप्टो करेंसी का जो रेगुलेशन है उसके और जो बैन है उसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। जैसा कि एडवोकेट भूमि विक ने बताया कि जो Crypto न्यूज़ India को ये बताया कि जो भी एट प्रेजेंट Crypto Regulation के बारे में चला हुआ है, Crypto को रेगुलेट करना है कि नहीं करना है, उसके बारे में ये एक Affidavit फाइल करेंगे कि Crypto को रेगुलेशन करना है। दूसरा Affidavit फाइल होगा कि Crypto को जो रेगुलेशन करेंगे उसको किस तरह से करेंगे और उसमें क्या-क्या अड़चने आएंगी, ठीक है। तो अभी तक की जो आपने कार्रवाई देखी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ India ने फुल्ली बैन नहीं किया है, जैसा कि आरबीआई ने पहले बैन किया हुआ है 4 अप्रैल से ही सभी बैंकों को क्रिप्टो करेंसी के लेन देन के बारे में। तो अभी इस क्रिप्टो करेंसी की स्टडी उन्होंने काफ़ी हद तक कर ली है और जितने भी मैटर है वो उसको डील कर रहे हैं। तो आरबीआई ने सितंबर में एक Affidavit फाइल किया था, उसमें यह बताया गया था कि जो भी बिटकॉइन है इसको हम रेगुलेट नहीं करेंगे और यह एक लीगल टेंडर नहीं है, और जितने भी वर्चुअल करेंसियाँ हैं वो उनको as a payment mode of gateway के रूप में हम India में यूज़ नहीं करेंगे। तो आरबीआई की यह गाइडलाइन थी। तो इसके बाद इन्होंने अप्रैल में जो गाइडलाइन इशू की थी उसके बाद इन्होंने एक कमेटी बनाई। कमेटी का मेन क्रिप्टो करेंसी को रेगुलेशन करें, इसके क्या-क्या खतरे हैं, और दूसरे कंट्री से भी सेबी ने भी काफ़ी गाइडलाइन वहाँ से ली है कि Crypto को रेगुलेशन किया जाएगा तो किस प्रारूप रेखा के अंतर्गत इसको रेगुलेट किया जाएगा। तो अभी उसके बारे में डिस्कशन चल रहा है और हो सकता है दिसंबर से पहले क्रिप्टो करेंसी के रेगुलेशन के बारे में न्यूज़ आ जाए। जैसा कि आईएमआई ने भी एक पिटीशन ऑलरेडी फाइल कर रखी थी सेंट्रल बैंक के अगेंस्ट में, और सत्यम तिवारी जी ने भी एक पिटीशन फाइल कर रखी थी जो कि आरबीआई के बैन के ऊपर उन्होंने पिटीशन फाइल किया था अपेक्स कोर्ट में, ठीक है। और जो हियरिंग है वो अभी चलेगी, जैसे कॉइनेक्स एक्सचेंज ने भी ऑलरेडी फाइल कर रखा है और Crypto कानून का जो ट्वीट आया था उसको भी इन्होंने बताया है कि एट प्रेजेंट जो करंट सिचुएशन है वो चल क्या रही है, ठीक है। तो तीन अगस्त से Supreme Court ने जो इश्यू था उसको कल क्लैरिफिकेशन कुछ दिया है कि आप एक पिटीशन फ़ाइल किए इसको रेगुलेशन करने के बारे में, और दूसरा पिटीशन जितने भी पिटीशन हैं उनको भी बोला गया है कि किस प्रारूप रेखा में इसको रेगुलेट किया जाए और इसको रेगुलेट करने में क्या क्या बाधाएँ आएंगी, ठीक है। और गवर्नमेंट ऑफ India को भी बोला है कि आप भी एक पिटीशन फ़ाइल कीजिए, इसके क्या क्या खतरे हैं। तो सब के जो एफिडेविट्स हैं उनको सर्कुलेट करके जांच परख करके, और जितनी भी Crypto करेंसी की एजेंसी हैं जो Supreme Court ने भी बैठा रखी है, सभी ने बैठा, हर तरफ से सारी चीज़ों की जांच पड़ताल के बाद ये फाइनल डिसीजन बहुत जल्दी आने वाला है दोस्तों, ठीक है। तो जो नेक्स्ट जो डिसीजन आएगा Supreme Court का वो काफ़ी अच्छा होगा और उसके बारे में हम आपको अपडेट को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। Thank you very much दोस्तों।